Hello friends, most welcome to our YouTube channel Hindi techniques. दोस्तों आज बात करने वाले हैं what is nmms exam या what is nmms scholarship. जी हां दोस्तों, nmms exam के बारे में आप सभी ने सुना ही होगा। अगर एग्जाम के बारे में नहीं सुना तो nmms स्कॉलरशिप के बारे में तो 100% सुना होगा। जी हां दोस्तों, nmms स्कॉलरशिप एक स्पेशल स्कॉलरशिप होती है जो सिर्फ उन बच्चों को दी जाती है जिन्होंने nmms exam पास किया होता है। दोस्तों इस वीडियो में nmms exam kya hota hai, कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्या है, एज लिमिट क्या है, इनकम कितनी होनी चाहिए, लास्ट डेट क्या है, स्टार्ट डेट क्या है और nmms exam की एग्जाम डेट क्या है, सारी चीजें इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक का जरूर देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में प्रेस करें ये बेल आइकन, जिससे कि हमारा कोई भी नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज दोस्तों, what is nmms exam. तो nmms exam एक एग्जाम होता है जो ऑल इंडिया में कराया जाता है पूरे भारतवर्ष में, और ये 8वीं क्लास के बच्चों को देना होता है जिन्होंने 7th class पास कर ली है। और जिन बच्चों के 7th class में 60% से ज्यादा मार्क्स आए हैं वो लोग इसके लिए एलिजिबल होते हैं, और वो जब 8th class में आ जाते हैं तब इस एग्जाम का फॉर्म भर सकते हैं और उसके बाद ये एग्जाम दे सकते हैं। इस एग्जाम में जिन जिन बच्चों ने 40% से ज्यादा मार्क्स सिक्योर किए तो वो इस स्कॉलरशिप का हकदार होता है, nmms स्कॉलरशिप का फॉर्म भर सकता है। देखिए हम लेकर चलते हैं आपको अपनी ऑफिशियल website Hindi techniques dot com. दोस्तों हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहां से आपको काफी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन लगभग सभी ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में मिल जाती है। तो दोस्तों यहां पर हमने क्या करना है, ये सर्च वाला बटन आपको मिलेगा, इस पर आपको सर्च करना है और यहां nmms टाइप करके एंटर कर देना है। इसका लिंक आपको डायरेक्टली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से जाकर आप इस आर्टिकल को ओपन कर सकते हैं। ये देखिए हमारा आर्टिकल है what is nmms exam, और इसके अंदर हमने सारी चीजें बताई हैं। इस आर्टिकल को आपने ओपन करना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो यहां पर दो ऑप्शन आएंगे, बंद करें और खोलें। तो आपको खोलें पर क्लिक करना है। ये देखिए जैसे हमने खोलें पर क्लिक किया तो यहां पर पूरा आर्टिकल ओपन हो जाता है। इस आर्टिकल में हमने nmms को लेकर इतने सारे सवालों के जवाब दिए हैं। इवन अगर आप nmms exam के बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं, सारी चीजें आपको इस आर्टिकल में मिल जाएंगी। देखिए what is nmms exam और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, इसके बेनिफिट क्या होते हैं, इसकी एलिजिबिलिटी क्या होती है, कैसे अप्लाई करना है, कब अप्लाई करना है, इसके स्कॉलरशिप का अमाउंट कितना होता है, और जो एग्जाम का रिजल्ट आता है वो किस महीने में आता है, कैसे इसका स्टेटस चेक कर सकते हैं, कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड होता है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट कौन-कौन सी है। आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं सारी की सारी स्टेट्स की जानकारी सिर्फ एक सिंगल आर्टिकल में मिलेगी। nmms यूपी, महाराष्ट्र, कर्नाटका, किसी भी स्टेट से हैं आप, सारे के सारे आर्टिकल आपको यहां पर मिल जाते हैं। हर स्टेट की पूरी इंफॉर्मेशन यहां से मिलेगी। तो इसको जाकर पूरे आर्टिकल को आप पढ़ सकते हैं, काफी बड़ा आर्टिकल है, आपको जो जानकारी चाहिए वो सारी जानकारी इससे मिल जाएगी। तो यहां पर दोस्तों हमने आपको समझा दिया nmms exam ये 8th class में दिया जाता है और ये एक तरह से एंट्रेंस होता है। जो लोग इसमें 40% से ऊपर मार्क्स सिक्योर करते हैं उनको इस स्कॉलरशिप को भरने का मौका मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इसकी एलिजिबिलिटी क्या है वो सारी वेबसाइट पे बताई है हमने, सारी चीजें यहां पर आप देख सकते हैं, ये हमने लिखी है। तो दोस्तों आप बड़ी ही आसानी से इस एग्जाम को देकर स्कॉलरशिप का फॉर्म भर सकते हैं। इसकी स्कॉलरशिप एक हजार रुपये महीना मिलती है। आप किसी भी कॉलेज से हैं, किसी भी स्कूल से हैं, तब इसका आप फॉर्म भरते हैं और इस स्कॉलरशिप को वेरीफाई होने के बाद जब इसका पेमेंट शुरू होता है तो एक हजार रुपये महीना स्टूडेंट को मिलते हैं class ninth, class tenth, class eleventh और क्लास ट्वेल्थ में, यानी चार साल तक एक हजार रुपये महीना दिए जाते हैं। काफी अच्छी स्कॉलरशिप है। इसके अलावा दोस्तों हमने इसका यूट्यूब पर पूरा का पूरा प्लेलिस्ट बनाया है, जाकर आप देख सकते हैं। और अगर कोई जानकारी आपको चाहिए इसके बारे में तो हमारे कमेंट बॉक्स में आकर हमसे पूछ सकते हैं, हम आपका जवाब जरूर देंगे। ओके फ्रेंड्स, हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।